बिना पेट्रोल के चलता है 75 किलोमीटर टीवीस का ये शांदार स्कूटर नमस्कार दोस्तों स्टार्टिंग लाइन सुनकर तो आप चौकी गए होगे लेकिन अगर हम कहें कि ये सच है और कैसे वो आपको आज के इस वीडियो में पता चलने वाला है देश की प्रमुक दो पईया वहन निर्मादा कमपनी टीवीस ने हाली में घरेली वाजार में अपने पहले इलेक्टिक स्कूटर टीवीस आईक्यूब को लाँच कर दिया है चारजिंग टाइम की बात करें तो इस स्कूटर को फुल चारज करने में 5 घंटे का समय लगता है और एक बार फुल चारज करने पर ये स्कूटर 75 किलोमेटर तक की ड्राइविंग रेज देता है वहीं टीवीस आईक्यूब की टॉप स्पीड 78 किलोमेटर प्रती घंटे की है लुक की बात करें तो टीवीस आईक्यूब की डिजाइन बेहत प्रीमियम है और इसमें LED लाइटिंग दी गई है जो कि इसके लुक को और भी जादा स्टाइलिश और आकरशक बनाती है फीचर्स की बात करें तो टीवीस आईक्यूब में 7 इंच का फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कलस्टर दिया गया है और खास बात यह है कि इस इसकूटर को आप Bluetooth की मदद से अपने स्मार्ट फोन के साथ कनेक कर सकते हैं और सारी डीटेल्स चेक कर सकते हैं फानल इप कीमत की बात की जाए तो टीवीस आईक्यूब एलेक्टिक की कीमत 1,15,000 रुपर रखी गई है तो दोस्तों आपको यह शांदार स्टैलिश एलेक्टिक स्कूटर टीवीस आईक्यूब कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताई और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए ठैंक यू वेरी मच्च